Hello friends, welcome back to once again. मैं राजकमल मिश्रा एक बार फिर से आप सभी का UP state speed test number zero nine में आप सभी का स्वागत करता हूं। प्यारे मित्रों, आज मैं 25 क्वेश्चन का सेट लेकर आया हूं आपके सामने, जिसमें हम प्रत्येक क्वेश्चन में चार ऑप्शन हैं, एक सही है, तीन गलत हैं, और जो गलत हैं वो क्यों गलत हैं मैं उन सभी का सही से एक्सप्लेनेशन आपको बताऊंगा। सो विद्यार्थियों, कृपया करके सभी लोग ध्यान दें और अच्छे से इसको समझेंगे, और नेक्स्ट एस टीज के बात होगी। तो देखें आज के सेशन का जो हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा। जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो क्या कहता है मित्रों? पहला क्वेश्चन कहता है, recently which of the following ministry has release report on the performance grading index for year 2020 and 2021। हाल ही में निम्नलिखित में से किस मंत्रालय ने वर्ष 2020-21 के लिए प्रदर्शन ग्रेडिंग सूचकांक पर रिपोर्ट जारी की है? Ministry ministry of education, ministry of culture, ministry of finance and ministry of agriculture. किस मंत्रालय के द्वारा, अगर हम बात करते हैं कि हाल ही में हाल ही में निम्नलिखित में से किस मंत्रालय के द्वारा 2020-21 के लिए प्रदर्शन ग्रेडिंग सूचकांक की रिपोर्ट जारी की गई है। आप सिंपल अगर कहना चाहें तो इसको पीजीआई कहा जाता है। पीजीआई, आ, ये पीजीआई हॉस्पिटल नहीं है, ये performance grading index of year 2021 कहा जाता है। सो बच्चों, इसका जो करेक्ट आंसर है वो है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन। क्या है? Ministry of education. याद रखिएगा, जो एचआरडी मिनिस्टर मिनिस्ट्री थी, जिसे हम लोग सामान्य भाषा में ह्यूमन सोर्स डिपार्टमेंट कहा जाता था, या ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट, मानव मतलब मानव संसाधन विकास मंत्रालय जो है, इस मंत्रालय को ही मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के नाम से भी अब जाना जाता है। सो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन जो है ये इसका करेक्ट आंसर है। जो करेक्ट आंसर है ministry of education, HRD ministry है, जो प्रति वर्ष क्या करती है, ग्रेडिंग सूचकांक रिपोर्ट प्रेजेंट करती है और उसके आधार पे ही इनका सिलेक्शन होता है। सो ग्रेडिंग सूचकांक की जो रिपोर्ट होती है वो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन देता है। इसे हम प्रदर्शन या परफॉर्मेंस जो है ग्रेडिंग इंडेक्स के नाम से भी जानते हैं। तो इसे याद रखिएगा आप लोग, इसे performance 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 grading index इंडेक्स के नाम से भी जाना जाता है और ये मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा पब्लिश की जाती है। किसके द्वारा? मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा इसे पब्लिश की जाती है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ए वाला, ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? Recently the Neel Pawan Barua passed away and he was associate of the which field. हाल ही में नील पवन बरुआ का निधन हुआ है, वो किस क्षेत्र से संबंधित थे? नील पवन बरुआ का हाल ही में निधन हुआ है और नील पवन बरुआ जो है किस क्षेत्र को बिलोंग करते थे? आपके सामने चार ऑप्शन है। पॉलिटिक्स मतलब क्या, राजनीति से थे, आर्टिस्ट कलाकार थे, या पेंटर थे मतलब एक ये पेंटिंग करने वाले थे, साइंस या टेक से थे मतलब विज्ञान या प्रौद्योगिकी से थे। सो, मित्रों फिलहाल ये जो थे वो एक आर्टिस्ट थे, ये एक कलाकार थे। ठीक है, अगर मैं कहूँ नील पवन बरुआ जी एक कलाकार थे, नील पवन बरुआ ये जो है ये एक आ, कलाकार थे। ये कौन थे? एक कलाकार। तो इसका जो आंसर है फिलहाल वो बी वाला करेक्ट आंसर है। जो बच्चे हमारे बी के साथ जा रहे हैं, जिन्होंने बी आंसर किया, वो सभी का आंसर क्या है? बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट है, बिल्कुल सही है। मित्रों अब अगला प्रश्न है हमारा। अगला प्रश्न क्या कहता है? Recently which state has been celebrated 66 formation day. हाल ही में भारत में किस राज्य ने छाछठवां स्थापना दिवस आ, मनाया है? बच्चों अगर हम कहें कि हाल ही में जो छाछठवां स्थापना दिवस बनाया है तो वो जो राज्य है बच्चे, वो राज्य है केरला। तो केरला है, आइए हम समझते हैं। देखिए अगर हम बात करते हैं केरला राज्य, तो केरला राज्य की जो स्थापना थी, स्थापना वो हुआ था एक नवंबर 1956 को। कब हुआ है? एक नवंबर 1956 को ये हुआ है। एक नवंबर 1956 ईस्वी को हुआ है। अच्छा बच्चे, कुछ हो सकता है विद्यार्थियों के दिमाग में ये मानसिकता चल रही हो, क्योंकि ये कहें कि mahendra बोर्ड के थ्रू अगर करेक्ट आंसर की जो प्राथमिकता दी गई है वो केरला को दी गई है, जबकि अगर मैं आपसे कहना चाहूँगा मित्रों कि कर्नाटक राज्य की भी स्थापना एक नवंबर 1956 को ही है, लेकिन mahendra बोर्ड ने केरला को सही ठहराया है, इसलिए आप केरला को सही मान्य करेंगे, इसलिए केरला ही आपका सही आंसर मान्य किया गया है। इसलिए चूंकि भाषाई आधार पर गठित होने वाला भारत का पहला राज्य आंध्र प्रदेश है, इसकी भी उत्पत्ति एक नवंबर 1956 को मानी जाती है। तो अगर इस तरह से अगर आप देखेंगे तो तीनों में आपको एक विवाद का विषय उत्पन्न होगा, जैसा कि मैं बता रहा हूं कि कर्नाटक, केरला, आंध्र प्रदेश तीनों विवाद हो सकता है, लेकिन चूंकि mahendra बोर्ड के थ्रू ये समझा गया है कि ये केरला जो है इसकी प्राथमिकता दी गई है। सो केरला जो है अभी इसने 2022 में 2022 में अभी अपना छाछठवां जो है स्थापना दिवस इसने क्या किया, मनाया है। सो इसका करेक्ट आंसर क्या है, बी वाला। अच्छा, तेलंगाना की बात करें, तेलंगाना आंध्र प्रदेश से ही कट के बना है जैसा कि आप सभी जानते हैं, और तेलंगाना का दिवस मनाते हैं 2 जून और आ, अभी 2014, तो 2 जून 2014 को ये जो है तेलंगाना राज्य बना था, ठीक है। सो ये तेलंगाना है जो कि सबसे अभी रिसेंट में बना है। वैसे और इससे हम रिसेंट अगर कहें तो जम्मू और कश्मीर को जो एक स्पेशल राज्य था आर्टिकल 370 वो हटा दिया गया और अब उसको जम्मू अलग है और कश्मीर का हिस्सा एक अलग हो गया है। तो इस आधार पे भी आप कहना चाहें तो वो एक अभी एक यूनियन टेरिटरी जैसा क्षेत्र बन गया, केंद्र शासित प्रदेश है, तो केंद्र शासित प्रदेश के तौर पे भी है नया। तो इस तरह से फिलहाल इसका जो करेक्ट आंसर है आपका वो केरला है। तो मैंने क्या कि आपको एक्सप्लेनेशन भी बता दिया क्या है, केरला है। तो जो बच्चे छाछठवां स्थापना दिवस कहें तो इसका करेक्ट आंसर केरल ही आपको मिलेगा और केरल क्या है, सही है। अगला प्रश्न क्या कहता है, recently which of the following ministry has successfully conduct special campaign 2.0 from 2 October and 31 October 2022। हाल ही में निम्नलिखित में से किस मंत्रालय ने 2 से 31 अक्टूबर 2022 तक विशेष अभियान 2.0 सफलतापूर्वक संचालन किया है? Ministry of culture, ministry of home affairs, ministry of education या मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस। हाल ही में निम्नलिखित में से किस मंत्रालय ने 2 से 31 अक्टूबर तक एक विशेष अभियान 2.0 का संचालन किया है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है मित्रों वो करेक्ट आंसर है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स। अगर मैं कहूं केंद्रीय गृह मंत्रालय के द्वारा, केंद्रीय गृह मंत्रालय के द्वारा, केंद्रीय गृह मंत्रालय, गृह मंत्रालय द्वारा, याद रखिएगा बच्चे, केंद्रीय गृह मंत्रालय की बात करें तो केंद्रीय गृह मंत्रालय के गृह मंत्री जो है माननीय श्री अमित शाह जी हैं, जिन्होंने हाल ही में अभी 2 अक्टूबर से 31 अक्टूबर 2022 तक के लिए एक विशेष अभियान चलाया है जो 2.0 का एक सफलता से संचालन किया जाना है। तो इस, इसमें जो है ये करेक्ट है। सो करेक्ट आंसर क्या है, 2 से 31 अक्टूबर के बीच में सफलतापूर्वक जो अभियान चलाया गया है वो केंद्रीय गृह मंत्रालय माननीय श्री अमित शाह के नेतृत्व में चलाया जा रहा है। सो इसका आंसर जो है वो आंसर नंबर बी जो था वो बिल्कुल करेक्ट आंसर था। बच्चे अगला प्रश्न हमारा क्या कहता है, अगला प्रश्न हमारा कहता है कि recently fifteenth edition urban mobility India conference expo has open in which state. हाल ही में अर्बन मोबिलिटी इंडिया कॉन्फ्रेंस का एक्सपो एक पंद्रहवां संस्करण किस राज्य में शुरू किया गया है?
सो आइए देखें क्या इसका करेक्ट आंसर है। मित्रों अगर हम बात करते हैं तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? केरला है। अभी हाल ही में अर्बन मोबिलिटी, ठीक है, mobility India conference and expo की जो स्थापना की गई है वो किससे की गई है? पंद्रहवां जो संस्करण का स्थापना की गई है वो केरला के द्वारा की गई है। किसके द्वारा की गई है? केरला के द्वारा की गई है। Urban mobility, urban mobility India, India conference, conference and expo, expo की जो स्थापना हुई अभी उसको केरला स्टेट के द्वारा किया गया है। किसके द्वारा किया गया बच्चे? केरला स्टेट के द्वारा किया गया। सो करेक्ट आंसर क्या है? केरला है। केरला इसका बिल्कुल सही आंसर है। जो बच्चे हमारे केरला के साथ जा रहे हैं वो बिल्कुल जो है करेक्ट सही कर रहे हैं, ठीक है। केरला के साथ जो भी बच्चे जा रहे हैं उनका सभी का आंसर क्या है? बिल्कुल सही है। अभी नेक्स्ट है, recently who has appointed as a independent director of the Reliance Industries Limited. हाल ही में रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड के स्वतंत्र निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आकाश अंबानी, अनिल अंबानी, टीना अंबानी या केवी कामत को? क्वेश्चन तो बहुत अच्छा है और यहाँ अंबानी बंधुओं के परिवार के लोगों के कई लोगों के नाम दिए गए हैं, लेकिन पूछ क्या रहा है कि हाल ही में रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के स्वतंत्र निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Recently who has appointed as a independent director of a Reliance Industries Limited. वैसे अगर मैं कहूँ बच्चे इसके जो करेक्ट आंसर है फैमिली मेंबर में तो उससे नहीं है, लेकिन केवी कामत साहब हैं, इसका करेक्ट आंसर जो है केवी कामत जी, ठीक है। देखिए रिल शॉर्ट में कहा जाता है रिल, माने Reliance Industries Limited, Industries Limited. So Reliance Industries Limited की बात करें तो इसके जो अभी केवी कामत हैं, केवी कामत ये एक इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर हैं, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर हैं केवी कामत जी। सो इसका जो करेक्ट आंसर है वो क्या हो जाएगा? KV Kamath is the correct answer. Okay, जो बच्चे केवी कामत के साथ में जा रहे हैं उन सभी का आंसर क्या है? बिल्कुल सही है, कोई गलती नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है बच्चे? नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है how much dollar will be a charge per month taken by the Twitter for the blue tick verified account.
भाई अभी ये चूंकि नया आया है, आप जान रहे हैं कि ट्विटर पे अकाउंट बनाने के लिए जो भी ब्लू टिक होंगे उनमें अब प्रति माह आपको कुछ ना कुछ डॉलर जो है पे करना पड़ता है, देन वो अकाउंट आपका आगे बढ़ेगा। इस तरह की कंडीशन आई है ट्विटर को लेते हुए। सो क्वेश्चन है कि ब्लू टिक सत्यापित खाते के लिए ट्विटर द्वारा प्रति माह कितना डॉलर दिया जाएगा या लिया जाएगा? सिक्स डॉलर पर मंथ है, सेवन डॉलर पर मंथ है, एट डॉलर पर मंथ है और नाइन डॉलर पर, पर मंथ है। सो इसका जो बच्चे करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा एट डॉलर पर मंथ। अगर एट डॉलर पर मंथ देते हैं तो जो आपका ट्विटर अकाउंट है उसके ऊपर एक ब्लू टिक का साइन आएगा, देन आपका लगेगा कि यह that it's a readable point, ठीक है। सो ब्लू टिक को आ, सत्यापित खाते के लिए ट्विटर द्वारा प्रति माह कितना डॉलर है, तो ये एट डॉलर की वैल्यू की गई है। याद रखिएगा, ट्विटर पे जो भी अकाउंट है उन पे जो भी मार्क है, मार्क, मैं मार्क की बात कर रहा हूँ, कौन से ब्लू टिक मार्क की। सो ब्लू टिक मार्क के लिए कितने डॉलर होने चाहिए? एट डॉलर की वैल्यू जो है वहाँ चलेगी। कितनी चलेगी? एट डॉलर की वैल्यू वहाँ पे चलनी चाहिए। सो ये जो है वो करेक्ट आंसर है इस तरह से। अगला प्रश्न क्या कहता है? National Cancer Awareness Day 2022 is observe by which date? राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस 2022 किस तारीख को मनाया जाता है? देखिए कैंसर को अवेयरनेस की बात करते हैं, सो इसका जो करेक्ट आंसर होना चाहिए वो होगा सात नवंबर। बच्चों क्या होना चाहिए? सात नवंबर। ये सात नवंबर सही है। आइए <clears throat> कैंसर से जुड़ी हुई कुछ बातें मैं आपको बताता हूँ। यहाँ कैंसर जागरूकता है, अगर सिंपल कभी याद रखिएगा, कभी भी आपको कैंसर डे पूछा जाए, कैंसर दिवस, कैंसर दिवस जैसा प्रश्न आता है तो इसके लिए आप मनाते हैं चार फरवरी। अच्छा, कैंसर होता किन कारणों से है? कैंसर होता है तंबाकू के सेवन से। कैसे होता है? तंबाकू के सेवन से कैंसर होता है बच्चों। क्या होता है? तंबाकू के सेवन से कैंसर होता है। तो याद रखें, एक होता है तंबाकू निषेध, तंबाकू निषेध दिवस, तंबाकू निषेध दिवस। तो तंबाकू निषेध दिवस मनाया जाता है हर साल इकतीस मई को। इकतीस मई को तंबाकू निषेध दिवस भी मनाया जाता है। एक और बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि स्टडी ऑफ कैंसर क्या कहलाता है। अगर हम स्टडी ऑफ कैंसर की बात करेंगे तो स्टडी ऑफ कैंसर कहलाता है ऑन्कोलॉजी। क्या कहलाता है? ऑन्कोलॉजी। ऑन्कोलॉजी कहलाता है स्टडी ऑफ कैंसर। तो कैंसर का अध्ययन ऑन्कोलॉजी कहलाता है। इस बात पे भी थोड़ा सा एक मजबूती आप बना के रखेंगे। और कैंसर की जागरूकता दिवस माने हम ये कह दें कैंसर अवेयरनेस जो डे है, अवेयरनेस डे है जो ये है सात नवंबर। कैंसर अवेयरनेस डे क्या है? सात नवंबर। सो सात नवंबर जो है ये बिल्कुल, ये बिल्कुल क्या है, ये एकदम करेक्ट आंसर है, ये एकदम करेक्ट आंसर है। सात नवंबर को ही आप इसको, इसकी प्राथमिकता देंगे, एकदम सही है। सो करेक्ट आंसर सात नवंबर है। आ, मित्रों हमारा अगला क्वेश्चन क्या कहता है? हमारा अगला क्वेश्चन कहता है कि recently which of the following ministry awarded India's agri business award twenty and twenty two. हाल ही में निम्नलिखित में से किस मंत्रालय ने इंडिया एग्री बिजनेस अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया है? देखिए ऐसा कौन सा मंत्रालय है जिसको इंडिया एग्री बिजनेस, क्योंकि एग्री जहां नाम लगता है वहां दिमाग में हमें बात आती है कि ये एग्रीकल्चर वाले पार्ट से जुड़ा होना चाहिए। सो एग्रीकल्चर पार्ट से ही ये जुड़ा हुआ है। अब मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर है, संस्कृति मंत्रालय है, नहीं आंसर है गलत, मतलब हमें, हमें इसका गलत आंसर, ये आंसर नहीं हो सकता, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट है, माने ग्राम विकास मंत्रालय है, ये भी नहीं है। Ministry of chemical and fertiliser है, ये आपका रसायन और उर्वरक मंत्रालय नहीं है। So ministry of fishing animal husbandry and the dairying वाला जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर है। याद रखिएगा अगर हम एग्रीकल्चर की बात करते हैं या एग्री की बात करते हैं तो एग्रीकल्चर में हमारे कुछ पार्ट आते हैं, जैसे कि आप एग्जांपल देख रहे हैं फिशिंग या फिशरीज, फिशरीज इसमें आता है, ठीक है। फिर अगर हम बात करते हैं एनिमल की बात इसमें आती है, फिर इसके बात करें एनिमल माने एनिमल हस्बेंड्री की बात इसमें आती है, एनिमल हस्बेंड्री की बात आती है, फिर डेयरिंग की बात इसमें आती है, किसकी? डेयरिंग की बात इसमें। सो ये प्रमुख बातें हैं जो एग्रीकल्चर वाले पार्ट को जोड़ती हैं। सो इसे ही अभी इसके थ्रू जो है ये विषय मिला है। सो इसका करेक्ट आंसर जो है वो डी वाला हो जाएगा। सो बस जो बच्चे हमारे डी के साथ में जा रहे हैं या जिन्होंने डी आंसर किया होगा वो सभी जो है इसमें बिल्कुल करेक्ट है, बिल्कुल सही है, इसमें कोई गलती नहीं है। अगला प्रश्न है हमारे सम्मुख, क्या कहता है कि recently which of the following birth anniversary of the Shri Shri Dattopant Thengadi was celebrated the Vigyan Bhawan New Delhi. हाल ही में विज्ञान भवन नई दिल्ली में श्री दत्तोपंत ठेंगड़ी, ठेंगड़ी की कौन सी जयंती मनाई गई? चूंकि ये करंट का पार्ट है बच्चों, इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा 102, 102वीं जयंती इसमें मनाई गई है। श्री दत्तोपंत ठेंगड़ी की कौन सी जयंती थी? 102 जयंती।
आ, ऐसे प्रश्नों को थोड़ा सा याद रखने का प्रयास करें और अगर लगता है कि नहीं हमें ये नहीं आ रहा है तो आप ऐसे प्रश्नों को छोड़ दें, लेकिन प्रयास करें कभी भी गलत उत्तर ना करें बच्चे, ठीक है। श्री दंतोपंती दंतोपंत टेगड़ी जो हैं इनकी एक सौ दोवीं जयंती या वन हंड्रेड टू जयंती अभी मनाई गई है, मनाई गई है। सो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सी वाला, सी वाला करेक्ट है। जो बच्चे सी के साथ में गए हैं उन सभी का आंसर क्या है? आ, बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न क्या कहता है? DRDO is located at, DRDO का मुख्यालय कहाँ है? देखिए DRDO defence research and development organisation, ठीक है, आ, ये है, और इसका जो मुख्यालय है वो कहाँ है? नई दिल्ली में है। कहाँ है बच्चे? नई दिल्ली में। याद रखेंगे डीआरडीओ का मुख्यालय कहाँ है? ये एक डिफेंस क्षेत्र में काम करने वाली हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ऑर्गेनाइजेशन बॉडी है, जो कि पूरी तरीके से गवर्नमेंट सेक्टर की तरह काम करती है। गवर्नमेंट है ही गवर्नमेंट सेक्टर ये पूरा, और इसका जो मुख्यालय था वो कहाँ था? नई दिल्ली में। अगला एक क्वेश्चन है कि the Lena river passes through which country? Lena नदी किस देश से होकर गुजरती है, माने किस देश में बहती है? अब चूंकि कई बार बहुत ढेर सारी वर्ल्ड रिवर भी आपसे एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं या पूछे जाते हैं, वैसा ही एक क्वेश्चन यहाँ पे है कि लीना नदी कहाँ बहती है? तो बच्चे इसका जो करेक्ट आंसर है वो रशिया हो जाएगा, रूस। क्या हो जाएगा? रूस। यहाँ पे लीना नदी है। मैं आपको कुछ और नदियों के बारे में बताता हूँ, याद रखिए थोड़ा सा और आप देख लीजिए वर्ल्ड रिवर के बारे में, कभी-कभी आपसे वर्ल्ड रिवर के बारे में पूछ लेते हैं। तो जैसा कि यहाँ जो देश जो दिए हैं मैं उन देशों पे एक बार चर्चा कर लेता हूँ, थोड़ा सा क्लियर हो जाएगा। चीन की अगर हम बात करें मित्रों, चीन की, तो चीन में जो नदी है उसका नाम है, एक नदी तो है हवांगहो नदी, एक नदी है हवांगहो चीन में, एक ये है, एक है यांगटीज, एक नदी और है इसका नाम है यांगटीज, क्या नाम है उसका? यांगटीज, यांगटीज, यांगटीज। एक यूएस में अगर कहें बच्चे हम, यूएस, यूएस में बहती है हडसन नदी, हडसन यूएस में बहती है। जैसे मिसिसिपी नदी, मिसिसिपी नदी, मिसिसिपी नदी। जैसे एक नदी बहती है मिसौरी, मिसौरी, तो मिसिसिपी, मिसौरी, ये सब नदियां जो हैं यहाँ बहती हैं। आ, जैसे ब्राजील में जाएं तो ब्राजील में आपने सुना होगा अमेजन, अमेजन नदी बहती है, अमेज़न रिवर जो है यहाँ बहती है। तो ये इस तरह से जहाँ जहाँ जो देश दिए हैं उन जगहों के बारे में आपको बता रहा हूँ। सो फिलहाल लीना जो रिवर है, लीना, वो रशिया में है, लीना नदी। क्या है? लीना नदी। अब इनके अलावा भी और बहुत ढेर सारी दुनिया भर की नदियां हैं जो अलग अलग क्षेत्रों, अलग देशों में जो है वो बहती हैं। ठीक है, जैसे लंदन में थेम्स है, जैसे ऑस्ट्रेलिया में मरे डार्लिंग रिवर है, जैसे अफ्रीका में आपका कॉन्गो और जायरे का रिवर है, नील रिवर है, वाइट नील रिवर है। इस टाइप से जैसे अगर आप जाएं तो महाबेली गंगा श्रीलंका में है। इस तरीके से अगर हम बात करते हैं इटली में पो है, टेबा टाइबर है। इस तरह से बहुत सी नदियां जो है पूरी दुनिया में अलग अलग जगहों पे बह रही हैं, जैसे लंदन में थेम्स है। सो बहुत जगहों पर है। तो इन कुछ नदियों को अपने दिमाग में, जहन में याद रखने का प्रयास करें कि लोकेशन में कौन सी नदी कहाँ बह रही है, और उसके जब क्वेश्चन आए तो हम प्रयास करें कि उनको अच्छे से कर सकें और उसमें कोई भी गलती ना हो, देन ये क्लियर हो जाएगा। ओके, सो अब हम बात करते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की। आ, हमारा नेक्स्ट प्रश्न क्या कहता है, अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन कहता है कि कलिंग का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया है? बच्चों ये एक अच्छा क्वेश्चन है, इसमें आइए हम लोग समझें। अगर हम बात करते हैं कलिंग वॉर की, कलिंग वॉर, तो कलिंग का जो युद्ध है या कलिंग का जो वॉर है वो दो सौ इकसठ ईसा पूर्व ईसा पूर्व लड़ा गया था, लड़ा गया था। अच्छा, कलिंग युद्ध के बारे में मैं थोड़ी सी बात भी आपको बताना चाहूँगा बच्चों। क्या है, क्योंकि कलिंग युद्ध जो लड़ा था वो राजा अशोक ने लड़ा था, अशोका ने इसको युद्ध को लड़ा था। और अशोक ने इस युद्ध को, मतलब अशोक का जो समय काल है वो दो सौ उनहत्तर से दो सौ बत्तीस, बत्तीस ईसा पूर्व है इनका समय काल, इनका समय काल। और अब देखें या कहें तो क्या कहेंगे, जैसे अशोक ने दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में कलिंग युद्ध राजा अनंत पद्मनाभन से, नाभन से किया, अनंत पद्मनाभन से किया। और इसमें लगभग लोग कहते हैं लगभग जो है एक लाख के आसपास आसपास लोगों का नरसंहार हुआ था, नरसंहार हुआ। अशोक के तेरहवें शिलालेख से इस बात का हमें अंकन या प्रमाण भी मिल पाता है, जहां हम ये जान पाते हैं। सो फिलहाल इसका आंसर जो है वो ये युद्ध मतलब गद्दी पे बैठने के आठ वर्ष के पश्चात में ये युद्ध हुआ था और इस युद्ध में बहुत ढेर सारे लोगों की आहुति या बलिदान हुई थी। राजा अनंत पद्मनाभन उस समय कलिंग क्षेत्र के राजा थे और जो अशोक थे, अशोक, इन्होंने अपने क्षेत्र का या साम्राज्य का विस्तार किया और विस्तार के कारण ही इस तरह के युद्ध हुए, जिसका कारण ये हमें मिलता है। सो इसका जो करेक्ट आंसर है वो दो सौ इकसठ ईसा पूर्व है, 261 बीसी है। सो ये इसका करेक्ट आंसर है मित्रों। सो ये जो है बिल्कुल सही है। बी वाला क्या है, एकदम सही आंसर क्या है, बी, दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में ये युद्ध हुआ था। ओके, उम्मीद है आप यहाँ तक के सेशन को अच्छे से समझ रहे हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं है, चीज़ें अच्छे से क्लियर हैं। अब हम बात करते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की। हमारा अगला क्वेश्चन क्या कहता है? अगला क्वेश्चन कहता है the League of Nation was at the end of which war. राष्ट्र संघ का गठन किस युद्ध के अंत में हुआ था? बच्चे आइए थोड़ा लीग ऑफ नेशन के बारे में पहले समझें। देखिए अगर हम हिस्ट्री का बैकग्राउंड यहाँ पे आपको बताएं या समझाएं, सो हिस्ट्री का बैकग्राउंड क्या है, हिस्ट्री के बैकग्राउंड पे अगर हम जाते हैं या इसको हम समझते हैं, सो हम क्या देखते हैं इसके बैकग्राउंड वाले हिस्से को, बैकग्राउंड वाले हिस्से को कि सबसे पहले हम ये देख रहे हैं फर्स्ट वाला हिस्सा कि first world war, first world war. अब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर कब हुआ है? 1914 से लेके 1918, ये हुआ फर्स्ट वर्ल्ड वॉर। अच्छा, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ जिसमें बहुत ढेर सारा लॉस हुआ, बहुत ढेर सारे लोग मारे गए, बहुत ज़्यादा जन धन की हानि हुई। सो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर को रोकने के लिए, इसे प्रोहिबिशन करने के लिए, स्टॉप करने के लिए एक बनाया गया था द लीग ऑफ नेशन. क्या बनाया गया था? The League of Nation, the League of Nation बनाया गया था, ये ये बनाया गया। तो ये कुछ दिनों तक जो है ये चला था, चला था। अच्छा, फिर एक और बात समझेंगे यहाँ पे अगला कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर जब हुआ था, सेकेंड वर्ल्ड वॉर जब हुआ था बच्चों, तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर कब हुआ? सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुआ था उन्नीस सौ उनतालीस से लेके 1945 के बीच में। और इस वर्ल्ड वॉर के बाद बहुत ढेर सारी जनधन हानि फिर से हुई। इसमें आपने देखा कि अमेरिका ने क्या किया था, जापान के दो शहर हिरोशिमा और नागासाकी पे 6 अगस्त और 9 अगस्त 1945 को एटम बम या परमाणु बम फेंके थे, जिससे आज भी वहाँ पे कृषि या जो आत्मनिर्भरता है वो उनकी काफ़ी नहीं डेवलप हो पाई और वो आज भी टेक्नोलॉजी के मामले में इसलिए वो विकास करके वो काफ़ी आगे बढ़ा। तो अब सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद में एक नया व्यवस्था बनाया गया, जिसे हम लोग कहते हैं कि 24 अक्टूबर 1945 1945 को यूएनओ बना, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन। और ये इसका उद्देश्य था कि विश्व स्तर पर कैसे अमन चैन और शांति लाई जाए और विश्व स्तर में हर तरह की गतिविधियों में लोगों को जोड़ा जाए। एक अंतर्राष्ट्रीय संयुक्त संघ बना और जिसमें लोग क्या कर सकते थे, इसमें छह अलग अलग एजेंसी हैं, जैसे असेंबली है, सेक्रेटेरिएट है, इकोसीको है, काउंसिल्स हैं, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है, तमाम चीज़ें इस तरह से हैं। तो यूएन बन गया, तो इसे इसे हम लोग कहते हैं यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन। तो ये इसका निर्माण हुआ। सो फिलहाल जो इसका करेक्ट आंसर है वो संयुक्त राष्ट्र संघ या ये कह दें सॉरी राष्ट्र संघ का गठन, मतलब लीग ऑफ नेशन जो है फर्स्ट वर्ल्ड वॉर। तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद में 1920 में जो है ये बना था। कब बना था? 1920 में ये बना था। सो 1920 जो भी बच्चे कर रहे होंगे 1920, वो बिल्कुल सही है, माने फर्स्ट वाला आंसर जो है वो क्या है हमारा, एकदम करेक्ट है। ओके, फर्स्ट वाला आंसर क्या है, एकदम करेक्ट है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Core is the earth is consider to the compromise of of पृथ्वी के कोर में शामिल माना जाता है निकिल और एल्युमिनियम, आयरन और निकिल, आयरन और सिलिकॉन, सिलिकॉन और एल्युमिनियम, क्या माना जाता है? आइए समझें। जैसे मान लीजिए बच्चों कि ये है हमारा अर्थ, ये हमारी पृथ्वी का हिस्सा ऐसे करके है। अब हम इस तरीके से चलते हैं, ऐसे करके ऐसे। सो ये अगर हम इंटरनल हिस्सा देखने का प्रयास कर रहे हैं, क्या देख रहे हैं? Internal structure of earth. Internal structure of earth की जब भी हम बात करते हैं, सो एक हिस्सा, दो हिस्सा। अब देखो सबसे ऊपर का हिस्सा हमारा कहलाता है क्रस्ट, नंबर दो हिस्सा जो है ये हमारा कहलाता है मेंटल, सबसे नीचे का जो हिस्सा है ये हमारा कहलाता है कोर। ऐसे एक और बात समझें, अब क्रस्ट वाले हिस्से में क्या है, सिलिकॉन प्लस एल्युमिनियम के कंटेंट है यहाँ पे। ऐसे ही मेंटल वाले हिस्से में अगर हम चलेंगे तो हमें सिलिकॉन प्लस मैग्नीशियम के कंटेंट यहाँ मिलते हैं।
मैग्नीशियम के कंटेंट यहाँ मिलते हैं, ठीक है। और कोर में चलते हैं तो यहाँ पे आयरन और निकिल के कंटेंट मिलते हैं। सो फिलहाल जो आपका आंसर आयरन, ये आयरन और निकिल जो है ये वाला जो है बिल्कुल सही है कोर के लिए बच्चों, ठीक है। और अगर मैं कहूँ कि इसकी जो आंतरिक गहराई है वो गहराई है लगभग 6370 किलोमीटर गहराई है बच्चे। और यहाँ पे जो सतह पे टेम्परेचर है वो 5970 डिग्री सेल्सियस क्या है, यहाँ तापमान है। और ऊपर वाले वैल्यू पे आप जाते हैं तो यहाँ पे लगभग 30 डिग्री जो है टेम्परेचर माना जाता है, ये औसतन टेम्परेचर है। ये क्या है, औसतन टेम्परेचर है। आप इसको एवरेज टेम्परेचर के नाम से भी कह सकते हैं या जान सकते हैं। सो एवरेज टेम्परेचर जो है ये वो ये है। सो फिलहाल करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बी वाला। बी इसके लिए क्या है, बिल्कुल आ, सही है, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो आइए देख लें आंसर क्या होगा इसका। आंसर बी है, जैसा कि आप देख रहे हैं। So B is the correct answer. अब हमारा अगला प्रश्न आप सबके सम्मुख है। अगला प्रश्न क्या कहता है मित्रों, in 1918 Mahatma Gandhi went to, अच्छा 1918 महात्मा गांधी गए, कहीं गए थे, to organise the Satyagraha movement among the cotton mill worker. 1918 में महात्मा गांधी ने कपास मिल के श्रमिकों के आंदोलन आयोजित किया गया था। अच्छा भाई, जो कॉटन मिल था ये कहते हैं श्रमिकों के बीच में एक सत्याग्रह आंदोलन चलाया था जिसे मील आंदोलन के नाम से प्रसिद्ध हुआ था और मील मूवमेंट भी इसे कहा गया या कहा जाता है। क्या कहते हैं, mill movement. So mill movement कहाँ हुआ था बच्चे? मील मूवमेंट हुआ था अहमदाबाद में। <clears throat> आइए थोड़ी सी बात इसकी हम कर लेते हैं। एक्चुअली 1918 की बात है जब ब्रिटिश हुकूमत का शासन था और ब्रिटिश हुकूमत की अपनी कंपनी थी जो भारत में स्थापित की गई थी। अब जो कंपनी भारत में स्थापित की गई थी उसमें हुआ ये था कि <clears throat> हर साल ब्रिटिश हुकूमत के लोग जो भारतीय मजदूरों को अपने कंपनी में काम लेते थे उन्हें प्रतिवर्ष एक बोनस का अमाउंट उनके किसी त्यौहार पर या उसे अच्छे फेस्ट पे वो देते थे। 1918 वाले साल के समय उन्हें कंपनी के द्वारा बोनस का हिस्सा नहीं दिया गया, जिसमें सभी क्या हो गए, से स्ट्राइक कर दिया, हड़ताल ले ली और हड़ताल से काम पे लोग नहीं गए। अब इस आंदोलन को लीड करने के लिए महात्मा गांधी चूंकि आगे आए और ये कंपनी जो स्थापित थी वो अहमदाबाद के गुजरात में स्थापित थी। तो अहमदाबाद के गुजरात में गांधी जी के नेतृत्व में सैनिकों के द्वारा एक सत्याग्रह आंदोलन प्रारंभ किया गया जिसे मिल आंदोलन के नाम से प्रसिद्ध हुआ या मिल आंदोलन के नाम से ये जाना गया। सो इसे ही कहा गया अहमदाबाद मिल आंदोलन या इसे हम अहमदाबाद आंदोलन भी के रूप में जानते हैं, इसे कहते हैं। सो करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर इसका डी वाला हो जाएगा। डी इसमें आ, बिल्कुल सही है। ठीक है, अभी नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? नेक्स्ट कहता है who wrote the Akbarnama. Akbarnama किसने लिखा है? अबुल फजल ने, फैजी ने, अब्दुल रहीम ने या अब्दुल कादिर ने? आ, अकबरनामा की अगर हम बात करें तो अकबरनामा को आप अबुल फजल का आंसर देंगे। अबुल फजल जो है ये बिल्कुल सही आंसर है। आइए अकबर के बारे में थोड़ी बात हम समझते हैं। क्या अकबर एक महान शासक था? क्या कौन था ये? एक एक महान शासक था। अकबर के अगर हम बात करें बचपन, अकबर के बचपन का नाम जलालुद्दीन था बच्चों, और अकबर का जो समय था वो 1556 से लेके और 1605 तक का समय था। ये समय था अकबर का, ठीक है। अच्छा, अब इसके बाद में हम क्या देखेंगे, अकबर के समय में अकबर ने अपने दरबार में नवरत्न रखे थे। क्या रखे थे? नवरत्न रखे थे। और ये नवरत्न ही क्या करते थे? अकबर के दरबार को पूरी तरीके से चलाने का काम करते थे। अब आप एक तरह से नवरत्नों को याद भी कर पाएंगे। कैसे याद कर पाएंगे? जैसे कि आप ये देख रहे हैं, जैसे अगर हम बात करते हैं, आ, सबसे पहले यहाँ देख रहे हैं बीरबल, बीरबल नंबर दो हो गया, अबुल फजल, अबुल फजल नंबर तीन हो गए तानसेन, नंबर अगले हो गए बिहारी मल या जिसका नाम है भगवान दास, बिहारी मल भगवान दास। फिर अगले हैं अब्दुल रहीम खन खाना, अब्दुल रहीम खन खाना, फिर टोडरमल, फिर मान सिंह, एम से मान सिंह, फिर मुल्ला दो प्याजा, फिर हकीम हकाम। अगर अब थोड़ा सा इस पे हम प्रकाश जो आपको डाल के बता रहे हैं या समझा रहे हैं, अकबर के लिए जो लिखा गया था विषय वो था आईने अकबरी। क्या था? आईने अकबरी। और आईने अकबरी का ही रूपांतरण था अकबरनामा में, और इसको लिखने वाले थे अबुल फजल साहब। कौन थे? अबुल फजल। देखिए बीरबल जो है इनका नाम था महेश दास, ये ग्वालियर के रहने वाले थे और ये हम कहें अकबर के मुख्य सलाहकार की भूमिका निभाते थे या मुख्य सलाहकार के रूप में ये कार्य करते थे बच्चों। फिर अबुल फजल जो है ये दीन ए इलाही धर्म को चलाने वाले थे, दीन ए इलाही धर्म के ये प्रवर्तक थे, ये उनके आप पैगाम पैगाम्बर के तो के तौर पे भी इनको मान सकते हो या जो थे। तानसेन थे, इनके यहाँ के वीणा वादक थे। ऐसा कहते थे जब लोग तानसेन वीणा बजाते थे तो मेघ अपनी घटाएं घेर लेता था, बादल घेरता था, मोर, पशु पक्षी, चिड़िया चहचहाने लगते थे, सावन जैसा मौसम लगता था और एक बहुत अच्छे वीणा वादक थे और अकबर इनसे सुमधुर संगीतों को सुना करते थे। तो ये एक वीणा बजाने वाले तानसेन जी थे। बिहारी मल, इनका कहीं कहीं नाम भगवान दास मिलता है। बिहारी मल इनकी पुत्री थी, इसका नाम था हीर कुंवर उर्फ हरखा बाई उर्फ जोधा। जोधा जो थी वो अकबर की बेगम थी। अकबर की तीन प्रमुख बेगम थी जिसमें सलमा, रुकैया और जोधा प्रमुख थी। सो ये क्या थी? बिहारी मल थे ऐसे। अब्दुल रहीम खान खाना की बात करते हैं। अब्दुल रहीम खान खाना इनके दरबार में एक अनुवादक के तौर पे कार्य करते थे, ये ट्रांसलेटर थे और ये इन्होंने ही आईन अकबरी का अकबरनामा जैसा रूपांतरण किया था, ये हुआ था। टोडरमल इनके दरबार के राजस्व प्रमुख थे, जो राजस्व या रेवेन्यू वाले सेक्टर को देखते थे और रेवेन्यू सेक्टर को आगे बढ़ाने का ही ये काम करते थे बच्चों, ठीक है। अगला देखिए हम लोग राजा मान सिंह। तो मान सिंह कौन थे? राजा मान सिंह जो थे ये इनके दरबार के एक प्रमुख मनसबदारी प्रमुख थे, जिसके पास लगभग दस हजार घोड़े और बीस हजार सैनिकों की फौज थी और ये राजस्व से जुड़े हुए कामों में जमीनों के बंटवारे के विषय पर भी अपना कार्य करते थे, तो उसे मनसबदारी व्यवस्था या प्रथा भी कही जाती है। अगला है मुल्ला दो प्याजा। मुल्ला दो प्याजा ये इनके यहाँ के एक वास्तुकार, शिल्पकार, स्थापत्य शैलियों से जुड़े हुए विषय के कार्य थे। हकीम हकाम एक रसोइया थे जो हमेशा पूछते थे जहाँ पना आज आपकी खिदमत में क्या पेश किया जाए या क्या आप फरमान लेना चाहेंगे, उस बातों को ये बताते थे और प्रमुख करते थे। सो इसका जो प्रमुख था वो क्या था? हकीम हकाम। सो ए ही जो है इसका क्या है, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। जो बच्चे ए के साथ गए हैं, ये जिन्होंने किया है, उन सभी का आंसर क्या है, बिल्कुल करेक्ट है। अगला है which Sikh Guru initiated the Khalsa. किस सिख गुरु ने खालसा की शुरुआत की? तो खालसा की शुरुआत करने वाले जो प्रमुख गुरु हैं बच्चों, उनका जो करेक्ट नाम है गुरु गोविंद जी। गुरु गोविंद सिखों के दसवें गुरु रहे हैं। सो गुरु गोविंद सिंह। गुरु नानक देव प्रथम में रहे हैं, गुरु अंगद, गुरु तेज बहादुर, ये अलग अलग लोग गुरु हैं। सो, सो जो खालसा हैं, ठीक है, खालसा गुरु गोविंद सिंह, ठीक है। ओके नेक्स्ट, अगला प्रश्न क्या कहता है? अगला प्रश्न कहता है which among the following king assassinated, A double S A double S I N A T E D, assassinated Brihdanath Brihadatta the last Maurya king. निम्नलिखित में किस राजा ने अंतिम मौर्य राजा बृहदत्त की हत्या की थी? अब आपको बताना है कि अंतिम राजा बृहदत्त, भाई बृहदत्त मौर्य वंश के अंतिम शासक थे और उनकी हत्या करने वाले कौन राजा हैं? सो उनको हत्या करने वाले कौन थे? पुष्यमित्र शुंग थे। आइए थोड़ी सी बात इसको समझ लेते हैं डायग्राम के माध्यम से, आ, थोड़ा सा तो जल्दी समझ में आएगा। अगर हम बात करते हैं मौर्य डायनेस्टी की मित्रों, सो मौर्य डायनेस्टी में जो सबसे पहले राजा रहे हैं उनका नाम था चंद्रगुप्त मौर्य। क्या नाम था? चंद्रगुप्त मौर्य। एक पॉइंट। नंबर दो अगर मैं देखूं तो नंबर दो रहे हैं बिंदुसार। नंबर दो रहे, अगले रहे हैं अशोक। इसके बाद में रहे हैं महेंद्रगिरी और संघमित्रा। अब महेंद्रगिरी के बाद ही अगर मैं कहूं, महेंद्रगिरी से तो जीवन समाप्त हो गया, लेकिन अशोक का एक और पुत्र था जिसका नाम था तीवर, और तीवर से अंतिम राजा रहे हैं बृहदत्त। क्या नाम रहा है? बृहदत्ता। बृहदत्त। अब बृहदत्त के जो आ, की हत्या जो करने वाले थे वो थे पुष्यमित्र शुंग। पुष्यमित्र शुंग रहे हैं इसमें करेक्ट। सो बी वाला जो है पुष्यमित्र शुंग जो है ये सही है। अच्छा, पुष्यमित्र शुंग के बाद में इसमें पुष्यमित्र शुंग, भागभद्र, देवभूति, अग्निमित्र, फिर उसके बाद अग्निमित्र के बाद में अगला अगर मैं कहूँ तो इसमें आपको शुंग के बाद में कर्ण वंश आता है, इसमें वसुमित्र आपको मिलेंगे। तो कर्ण वंश, कर्ण वंश के जो शासक रहे हैं वसुमित्र, वसुमित्र के बाद में वासुदेव, सुरसामन, सुरसामन के बाद में उनकी हत्या करने वाले आते हैं सिमुक, जो सातवाहन वंश बसाते हैं। सातवाहन वंश के बाद ये विषय समाप्त होता है। फिर भारत में एक बड़ा एम्पायर आता है, इसका नाम होता है गुप्ता एम्पायर। ठीक है, सो <clears throat> इसका जो करेक्ट आंसर था वो हो जाएगा पुष्यमित्र शुंग, माने ऑप्शन नंबर बी जो है वो बिल्कुल सही है। अब हम बात करते हैं अगला क्वेश्चन है कि बाल्टिक सागर और उत्तरी सागर को जो को जोड़ने वाली नहर कौन सी है? तो कई दफे यह प्रश्न हमेशा एग्जाम में आता रहता है। बाल्टिक सागर और नॉर्दर्न सी, इसको जोड़ने वाला जो सही आंसर है वो है कील कैनाल, कील नहर। बहुत बार एग्जाम में यह क्वेश्चन आया है कि भाई बाल्टिक सागर, बाल्टिक सागर एवं उत्तरी सागर, उत्तरी सागर, अब इनको जोड़ने वाली जो नहर है उसका नाम है कील कैनाल या कील नहर। आप क्या कह देंगे? कील नहर या कील कैनाल आप कहेंगे, के आई ई एल, कील कैनाल या कील नहर ही इसका करेक्ट आंसर है। क्या है करेक्ट आंसर? कील नहर, कील नहर।
जो है मित्रों वो क्या है? बिल्कुल सही है। बाल्टिक सागर और उत्तरी सागर को जोड़ने वाली नहर कौन सी है? कील सागर या कील नहर इसका जो है करेक्ट आंसर है। सो करेक्ट आंसर आपको दिख रहा होगा, कील इज द करेक्ट है। आ, मित्रों हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की। अब हमारा अगला प्रश्न क्या कहता है? Certificate of deposit is a instrument. जमा प्रमाण पत्र सीडी एक साधन है मिड टर्म का, लॉन्ग टर्म का, निगोशिएबल मनी मार्केट का, अनसिक्योर्ड मनी मार्केट का। किसका ये टर्म है ये हमें बताना है, ये हमें देखना है मित्रों। क्या इसका करेक्ट आंसर है आप सब बताएंगे, आप सब बताएंगे क्या इसका करेक्ट आंसर है। सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट, जैसा कि आ, मुझे याद है मैं पहले भी एक बार आपको बताया था, आ, इसका जो है वो मनी मार्केट वाला हिस्सा है। आइए थोड़ा सा हम लोग समझ लेते हैं बच्चों। अगर हम बात करते हैं मनी मार्केट की, किसकी बात करते हैं? मनी मार्केट की बात करते हैं। तो मनी मार्केट में हमारे आ, जैसे हमारा सीडी है, सीडी जैसे certificate of deposit, certificate of deposit CD का हिस्सा आता है एक, एक तो सीडी का हिस्सा आ गया। फिर जैसे अगर हम बात करते हैं हिस्सों में और कौन-कौन से ऐसे हमारे टर्म होते हैं, ऐसी हमारी वस्तुएं होती हैं जो इसमें आती हैं निगोश मतलब मनी मार्केट वाले पार्ट में, जैसे एक सेकंड बच्चों, मनी मार्केट में आपका, हाँ मनी मार्केट में सीडी हो गया, हाँ कॉमर्शियल पेपर, जैसे देखो कॉमर्शियल पेपर का हिस्सा हो गया, कमर्शियल पेपर, कॉमर्शियल पेपर, अच्छा ये हमारे जो शेयर होते हैं, शेयर होल्डिंग के बाद जो पॉइंट्स आते हैं यहाँ पे, तो ये सारे जो हैं हमारे आते हैं इस तरह के हिस्से में, जिसमें हम commercial paper, money bill, commercial paper है, शेयर होल्डिंग का पार्ट है, सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट का पार्ट है, तो ये सारी चीज़ें। या जैसे एक और आता है आपको एनपीओ कह सकते हो आप ये, तो इस तरीके से आ, बहुत ढेर सारे शॉर्ट टर्म होते हैं जो मनी मार्केट के साधन में जुड़ते हैं। सो यहाँ मनी मार्केट के साधन का हिस्सा जो था वो था जमा प्रमाण, ये जमा प्रमाण पत्र जो है, सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट जो है, ये बिल्कुल है। अच्छा मित्रों, अब अगला प्रश्न जो है आप सबके सम्मुख है और अगला प्रश्न क्या कहता है सब ध्यान से देखेंगे। अगला प्रश्न कहता है the first factory of Dutch was establish at among the following place. Dutch के द्वारा पहला कारखाना निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थापित किया गया है, या डचों ने किस जगह पे पहला कारखाना स्थापित किया है। आपके सामने चार ऑप्शन है।
वैसे डच जब इंडिया आए तो लगभग समय था सन 1602, और डच ने जो कंपनी स्टेबल की थी उस कंपनी का नाम था वीओसी या वॉक कहते हैं उसे हम लोग कई दफ़े क्या कहते हैं, वॉक कहते हैं। और वेरिंडिगो दी ओस्ट इंडीज दी कंपनी को स्टेबल करने वाले वो लोग थे, और उन्होंने जो सबसे पहली कंपनी स्थापित की थी वो स्थापित की थी मछलीपट्टनम में। मछलीपट्टनम में उन्होंने प्रथम कंपनी स्थापित की थी। तो डच ने पहली कंपनी स्थापित यहाँ पे की। सो इसका जो आंसर था मछलीपट्टनम ही करेक्ट आंसर था। आंसर था बच्चे, क्या था? मछलीपट्टनम करेक्ट था। अगला है जुडिशरी इन इंडिया इज, भारत में न्यायपालिका है। वैसे बच्चों अगर मैं बात करूं कि हमारे इंडियन पॉलिटी में, भारतीय राज व्यवस्था में, तो भारतीय राज व्यवस्था में आप पढ़ते हैं DPSP, directive principle of state policy. So मुझे याद है अभी भी कि DPSP part number four and article number छत्तीस से लेके इक्यावन, और जिसमें कि आर्टिकल नंबर पचास क्या कहता है, आर्टिकल पचास कहता है कि judiciary is separate from E X C executive, न्यायपालिका कार्यपालिका से पृथक है। तो यहीं पे हमें ये बात पता चलती है क्या कि न्यायपालिका एक स्वतंत्र निकाय है। न्यायपालिका एक स्वतंत्र क्या है, एक निकाय है। तो इंडिपेंडेंट है न्यायपालिका, क्या है, इंडिपेंडेंट है। क्या करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका? करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, इंडिपेंडेंट जो है बिल्कुल सही आंसर है। ओके, सो मित्रों हम ध्यान पे आ रहे हैं कि हमारा अगला प्रश्न क्या है। जैसे देख रहे हैं कि ए सही है। अगला क्या क्वेश्चन है? अगला क्वेश्चन कहता है कि who invented the Pentium chip. Pentium chip का आविष्कार किसने किया? चूंकि एक सिंपल सा क्वेश्चन है, सिंपल सा आंसर भी होगा इसका। सो, बच्चे इसमें आंसर होगा आपका विनोद डैम। ठीक है, क्या हो जाएगा? विनोद डैम जी ने पेंटियम चिप को खोजा था, ये इसको खोज कर खोज करता थे। ठीक है, आप कमेंट में बताएंगे what is the use of the Pentium chip, Pentium chip का यूज क्या होता है। ठीक है, अगला और आज का ये लास्ट क्वेश्चन है बच्चों।
अब जो आप अगला क्वेश्चन देख रहे हैं वो कह रहा है कि झेलम नदी का उद्गम कहाँ है। आइए थोड़ा सा डायग्राम के माध्यम से भी इसको हम समझने का प्रयास करें और उम्मीद है मित्रों आप इसको अच्छे से समझेंगे और आपको सही लगेगा। इस तरह से आप देख पा रहे हैं कि ये इंडिया का मैप ऐसे है, मानना है आपको, और हम जल्दी से एक रफली समझने का प्रयास कर रहे हैं। जैसा कि मान लो ये भारत का कुछ मैप है इस तरह से, और यहाँ आप देखते हैं ये, ये जो क्षेत्र है वो तिब्बत का है। वो क्या है, ये तिब्बत का क्षेत्र है। और यहाँ से एक नदी निकलती है जो ऊपर से होते हुए और यहाँ जा गिरती है, इसे हम कहते हैं सिंधु नदी। और सिंधु की जो सहायक नदियाँ हैं, सहायक नदियों में ही हमारी झेलम, रावी, चिनाब, सतलज और ब्यास, ये नदियाँ आती हैं। सो इसमें जो झेलम है उसी को हम प्रमुखता देते हैं। जैसा कि यहाँ पे अगर हम चलते हैं ये ऐसे, सो ये नदी है झेलम। झेलम। अब झेलम यहाँ, यहाँ पे पड़ता है बेरीनाग दर्रा। ये क्या पड़ता है, बेरीनाग दर्रा या बेरीनाग पास। सो वेरीनाग दर्रा यहाँ पड़ता है। ये बिल्कुल करेक्ट आंसर है ए वाला, वेरीनाग दर्रा। जो भी बच्चे हमारे वेरीनाग दर्रे पे टिक किए होंगे या किए होंगे क्लियर, उन सभी का आंसर क्या है बच्चे, वेरीनाग सही है। रोहतांग से तो अलग नदियां हैं, जैसे हमारी व्यास वगैरह, वहाँ से आपको मिलेंगी अलग नदियाँ। सो फिलहाल मित्रों मुझे उम्मीद है कि आज का जो सेशन मैंने आप सबको बताया या पूरा मैंने बताया वो आ, उम्मीद है कि पूरा आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, पूरा अच्छे से क्लियर है। एक एक स्टेप मैंने बताने का प्रयास किया जहाँ तक हो सकता था। सो मित्रों अब मैं सेशन को यहीं पे समाप्त करना चाहूँगा और आप सबसे मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सभी जो है बेहतरीन तरीके से समझ पाएँ, एक अच्छे क्वेश्चन का आंसर दीजिए। बच्चों इतना ज़रूर ध्यान रखें, जो सही आंसर है उसे को उसी उसी को दें और गलत आंसर देने से बचें। अगर अंदाज़ा लगता है कि हाँ ये सही हो सकता है, बहुत संभावनाएं हैं, तो ही करें, अन्यथा उनको आप छोड़ दें, जितना आए उतना ही करें, ठीक है। बाकी लोगों की आप प्रैक्टिस करें, मेहनत करें। ओके, तब तक के लिए thank you very much and best of luck.